दोस्तों आज के दिन expiry का roller coaster ride आपको कैसा लगा कभी उपर कभी नीचे कभी उपर कभी नीचे बट दोस्तों इसी roller coaster ride में आज के दिन एक से एक record break किये हमने profit का 1,72,000 का profit दोस्तों एक दिन में again 1,00,000 से ज्यादा profit 76,000 profit 60,000 profit and दोस्तों जो मैं अपने free वाले telegram channel पे कल commitment किया जो मैंने दोस्तों public के सामने promise किया था आज आप देखिए वहीं same level दिया jackpot level 9,22 पे दोस्तों 33,000,056 का level दे दिया था clearly बोला था इसे break करेगा sustain करेगा then buy करने के लिए end दोस्तों उसके बाद आप देखिए जैसे ही मेरे level को banglity ने break किया सीधे 300 point का momentum दिया तो दोस्तों ज कलके जो जो लोगों ने वीडियो देखा कल निप्टी का बोला था 15,470 ब्रेक करेगा then हम call buy करेंगे आज खुद देख लीजिए खुद देख लीजिए दोस्तों result आप खुद देखिए जैसे ही निप्टी ने break किया सीधे 100 point का momentum दिया कल के वीडियो में सब कुछ बता कर जाएए दोस्तों भी कभी कल का वीडियो देख लीजिए अगर आपने भी तक मेरे free wallet टेलीग्राम चैनल जोइन नहीं किया है जल्दी से जाएए link description में है दोस्तों click करके join कर लीजिए and कल के दिन nifty bank में क्या हो सकता है ये भी हम discuss करने वाले है ये वीडियो में option chain का analysis देख Instagram चैनल पे उसका link description में है miss मत कीजिए join कर लीजिए आप खुद ही देख लीजिए 922 पे जो लेबल दिया आप सब के सामने live market में दोस्तों सीधे 300 point का momentum दिया निप्टी का जो लेबल दिया 100 point का ज्यादा momentum दिया और क्या ही चाहिए free में दोस्तों इतना तो मिल रहा है तो ज like बनता है चैनल को subscribe बनता है दोस्तों comment कर लीजिए आज कितना profit हुआ कितना आपका loss वा सच सच बताना comment में तो चलिए दोस्तों सुरू करते हैं पहले बात करते हैं bank nifty से bank nifty का थोड़ा अलग level का analysis करेंगी आपको concept थोड़ा different लगेगा बट मैं समझाने की जरूर आपको क process करूँगा और हाँ option चैनल का analysis इसके बाद हम करते हैं ठीक है अब simple सी बात है दोस्तों कल के दिन bank nifty को buy कप करना है देखिए simple सी बात है अगर समल लीजे कल के दिन bank nifty gap up open हो गया कल के दिन bank nifty gap up opening हो गया और दोस्तों 33,472 ये level को जैसे ही दोस्तों bank nifty break करेगा आपको इस दोस्तों कहिना कि bank nifty धीरे धीरे एक बड़े momentum इससे भी और तेज बड़े momentum के लिए तयार हो रहा है clearly देख सकते दोस्तों 33,472 का level मेंने क्यों दिया क्यों मैंने बोला कि इसके उपर होगा तो हम buy करेंगे इसकी पीछे simple region है यहाँ पर आप देख सकते दोस्तों एक में blue color का trend line draw करके रखाऊं और इसी trend line को आप देखिए जब भी जब भी दोस्तों इसी blue color का trend line को bank nifty touch करता है यहाँ से एक बड़ा fall दिया again आप देख सकते यहाँ पर touch किया bank nifty again यहाँ से बड़ा fall दिया तो यह blue color का trend line एक बहुत important resistance है दोस्तों आप clear cut देख सकते हैं यहाँ पर momentum देखने को मिलेगा इससे पहले इसी range के अंदर यह squeeze होता रहेगा कोई बड़ा momentum नहीं देने वाला ओके तो कल के दिन 33,472 के उपर अगर निकलता है तो हम buy करेंगे simple concept है ना clear हो गया अब simple सी बात है हम sell कप करेंगे दिखे दोस्तों panic selling पहले मैं बता देता हूँ panic selling कप दे यहाँ पर trend line draw करके रखाऊं और इसी trend line को देखिए दोस्तों बेंगनिटी केसे केसे price आप देखिए इसी trend line को respect कर रहा है यहाँ पर आप देखिए जैसे trend line को touch कर रहा था नीचे आ रहा था ना again touch कर रहा था नीचे आ रहा था यहाँ पर इसका उल्टा जब भी दोस्तों करता है उपर जाता है टच करता है आज की दिन ऊपर गया अज दो सड़न बॉट्टाम हमने आइडेंटिपाई किया था यहाँ पे था दोस्तों क्योंकि यह ट्रेंड लाइन को आप देखिए कितना स्मूधली यह फोलो कर रहा है तो ऊपर बन गया रेजिटनस नीचे बन गय तो कल के दिन हम करें क्या देखिए और एक में लेवल देता हूँ वो है 33,000 कल के दिन अगर 33,000 के नीचे दोस्तों बेंगनिप्टी जाता है तो आपको सेल करना है इसके पीछे भी दोस्तों बहुत सिंपल सारी जन है अगर आप ध्यान से देखें कि बेंगनिप्टी को प् फिर सेलर नीचे लेके आए फिर बायर यहां से कोसिस या नीचे लेए उपर लेने के लिए फिर यहां पे डिप मारा और यहां से फिर बायर उठा के लेके चलेगे तो यह जो पॉइंट है दोस्तों सौरी ड्रॉइंग तो बहुत खराब हो गया क्या ही करो 33,000 के नीच दोस्तों अगर कल के दिन जाता है तो हम put buy करेंगे बट असली selling जैसे मैं आपको बताया 32,700 के नीचे ही देखने को मिलेगा और अगर आप ध्यान से picture को देखेंगे तो ये एक बहुत बड़ा triangle बन रहा है दोस्तों यहाँ पर आप देखिए उपर नीचे होके ये दोस्तों call writer है ये हमारा put writer है call writer क्या create करते है resistance create करते है support create करते है और दोस्तों ये अगले हपते का like expiry का option जैने इस हपते का नहीं है तो आप लोग confuse मत हो जाएए तो दोस्तों देखिए एक ही label बोलोगा ज़्यादा time pass ने 33,500 जो label में आपको अभी भी बताया था 33,500 दोस्तों यहाँ पही अगले हपते के expiry से 4,97,000 का call writer यहाँ पे बेठे है तो ये कल के लिए resistance है simple concept कुछ ज़्यादा time pass नहीं करेंगे और 33,000 पे हमारा put writer बेठे है 5 लक से ज़्यादा तो बहुत important label दोनों मिल गया 33,500 हमारे लिए call writer बेठे है ये बन के हमारे लिए बहुत बड़ा resistance क्योंकि 5 लक प्लस call writer बेठे है अगले हपते expiry का call आज से ही sell करके बेठे है दोस्तों इसलिए आप देखिए change in oi change in oi यहाँ पे गहिना के 4,97,000 है और जो put writer है जो की support provide करते है ये लोग 33,000 के label पे बेठे है इसका मतलब है कि put writer चाहते है कि 33,000 के label के उपर ही market रहे call writer चाहते है कि 33,500 के नीचे ही market रहे और इन दोनों का जब भी market जी side breakout करेगा तो फिर band बजने वाला यानि कि 33,500 के उपर गया तो buy नीचे गया तो sell बहुत time हो चुका है दोस्तों चलिए निप्टी भी देख लेते हैं तो आप लोग बोलो कि निप्टी ही समझाते नहीं आप सिंपल सी वात है निप्टी को buy कप करेंगे देखिए कल के दिन अगर समझा लीची दोस्तों निप्टी थोड़ा gap down अपनिंग हो गया और 15,622 ये लेबल को निप्टी जैसे ही breakout किया दोस्तों इसके उपर हम buy करेंगे आज तो magic आप देखिए कल यहाँ पर मैंने बोला था ना एक green color का में trend line draw करके रखा हूँ sorry blue color का trend line draw करके रखा हूँ आप लोग clear cut देख सकते हैं और इसी blue color का trend line को आप देखिए nifty कितना beautifully respect कर रहा है यहाँ पर कहीन है कि blue color का trend line को nifty touch किया नीची आ गया यहाँ पर आप देखिए गें trend line अगर तूटेगा इसी blue color का trend line अगर gap up flat अपनी होगे break करेगा तो क्या होगा हमारा trend change हो जाएगा और previous swing कहाँ पे हैं 15622 पे दोस्तों यहाँ पे आज का resistance भी है यहाँ से market गिरा था तो कल के दिन अगर इसके उपर निकलता है तो ही हम buy करेंगे अब sell कब करेंगे देखिए selling के लिए simple सी बाते हैं कल अगर बहुत बड़ा gap down अपनी हुआ 100 point का 150 point का और 15384 यह level को अगर जैसे ही break करता है दोस्तों इसके नीचे हम put buy करेंगे इसके पीछे बहुत simple region है 15384 एक बहुत important support जो ने फाइनल क्या क्या price ने breakout दिया तो यह बहुत important level था दोस्तों 15384 का level जैसे ही price ने breakout दिया एगें टेस्ट करने आया तो यह बन गया बहुत बड़ी है support यहां पे market उपर गया एगें आप देखे आज के दिन भी यहां पे market तो दोस्तों जब तक 15384 के नीचे नहीं आता तब तक हम put buy नहीं करेंगे कल के दिन ठीक है और call buy के लिए तुमा ने आपको बता दिया चलिए जल्दी से देख लेते हैं option chain 15500 पे कहिना कहीं like nifty closing दिया है 550 के आसपास अब आ गयें दोस्तों निप्टी का option chain पे यह हमारा call writer है यह हमारा put writer है अब देखते हैं दोस्तों देखिए 15000 कहीं न कहीं 300 के आसपास closing दिया है 350 I think 15500 के आसपास कहीं न कहीं nifty closing दिया है तो दोस्तों उपर बाला एक ही level है वो है 15600 का level बहुत important है कल के लिए 4 lakh plus call writer आज के दी नहीं बेठे हैं दोस्तों 622 हमने discuss किया था ना भी resistance तो 15600 एक बहुत important level है 4 lakh plus call writer वहाँ पे बेठे हैं कल के लिए बन गया resistance मिल गया level अगर 15600 के उपर निकलता है तो यह call writer क्या होगा फसेंगे और कहिना के market उपर निकल जाएगा तो simple सी बात है 15600 लेबल से पहले आपको buy नहीं करना है अब आज आता है support अगर आप support देखेंगे दोस्तों कुछ खास put writing नहीं है एक ही level ने वह है 15400 का असपास वह भी 25500 कुछ put writer है तो कुछ खास data नहीं बन रहा है put writer पे call writer का एक data बन रहा है 15600 तो दोस्तों कल के दिन इसके उपर निकलता है तो अच्छा opportunity हमें मिलेगा वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को like कर दिए दोस्तों जाए free वाले टेलीग्राम चैनल पर अभी गभी आप join कर लीजिए enjoy कीजिए दोस्तों free वाले label bye-bye and see you